20 उर्दु ए 5 ख्लास अस्सलाम अलेकूम बच्चो आज हम सबक एक पहादूर खातून की बख्या मश करेंगे आप अपनी बुक्स के पेट नमबर 1.19 ओपन कर ले चले बच्चो शुरू करते हैं सवाल नमबर 5 है मिसाल के मताबिक इन इलपास की जमा बनाएं बच्चो इसमें मिसाल दी गई है कमाल और कमाल की जमा है कमालात हाल, हालात हाल, हालाद, खयाल, खयालाद, खयाल, खयालाद, इबादत, इबादाद, इबादत, इबादाद, नुकसान, नुकसानाद, नुकसान, नुकसानात, मकाम, मकामात, मकाम, मकामात, जजबा, जजबाद, एलान, एलानात, एलान, एलानात, और लास्ट में, मौजूद, और बच्चों, मौजूद की जमा हैं मौजूदात, मौजूद की जमा हैं मौजूदात, सवाल नुम्बर च्छी है, मिसाल के मताबक दिये गए इलवास की इमला दरुस करें, बच्चों, यहां पर मिसाल के तूर पर यह लवज दिया गया है, फैस, और बच्चों, फैस पे जए नहीं आता, बलके फैस में जवाद का इस्तेमाल किया जाता है, तो फै, बढ़िये और जे, इस तरह से पैस नहीं होगा, बलके फै, बढ़िये, जवाद, इस तरह से फैस लिखा जाएगा, अच्चा, यहां पर एक लवज दिया के एए है, कुर्बानी, फाइफ क्लास, कुर्बानी, स्टिक वाली काफ से नहीं होगी, बलके कुर्बानी में लुक्ते वाली काफ का इस्तेमाल किया जाएगा, तो सही लवज इस तरह से लिखा जाएगा, काफ, रे, बे, अलिफ, नू, छोटी, कुर्बानी, यहां पर काफ स्टिक वाली नहीं, इस्तेमाल होगी, बलके लुक्तों वाली काफ का इस्तेमाल किया जाएगा नेक्स लफ से कुवत फाइव क्लास कुवत में भी काफ की ही गलती है यहां पर भी स्टिक वाली काफ इस्तेमाल नहीं की जाएगी बलके लुक्तों वाली काफ का इस्तेमाल किया जाएगा तो कुट सही तरह से इस तरह से लिखा जाएगा kahu वाओ ते लफ़स नसीब पियारे बच्चों नसीब में सीन का इस्तिमार नहीं हुता बलके नसीब में सुआत का इस्तिमार किया जाता है तो सही तरीके से इस तरह से लिखा जाएगा नून सुआत चोटिये बे नून सीन चोटिये बे ये गलत है नून सुआत चोटिये बे ये सही है असूल फाइफ ट्लास असूल में दो गलतिया है आइन, सीन, वाओ, लाम बच्चो उसूल आइन से नहीं होता उसूल अलिफ से लिखा जाता है सीन का इस्तिमाल नहीं होता बलके सुआत का इस्तिमाल किया जाता है तो सही तरह से उसूल इस तरह लिखेंगे अलिफ, सुआत, वाओ, लाम उसूल लास्ट में लफ्स है बेहुर्मती बच्चो बेहुर्मती इस हे से नहीं लिखा जाता बलके इसमें जीम चे वाली हे का इस्तेमाल किया जाता है बेहुर्मती ये गलत है जबके सही तरह से इस तरह से लिखा जाएगा बे पढ़िये बे हे रे मीम ते छोटी है बेहुर्मती इसमें हे की गलती है फाइफ ग्लास आज सबक एक पहादूर फातून की मश्क मुकमल हो गई है आपने मश्क को अच्छी तरह से याद करना है और इसकी प्रैक्टिस करनी है जो कि आपने अपनी अम्मी अबाजी को चेक करवानी है ठीक है बच्चो अलाह अफीज